यार तुम अगर टेंथ क्लास में इलेवंथ क्लास में ट्वेल्थ क्लास में फ़र्स्ट ईयर में सेकंड ईयर में थर्ड ईयर में हो फोर्थ ईयर में हो या फिर कॉलेज ग्रेजुएट कर चुके हो, ठीक है? इसके अलावा अगर तुम नॉन सी एस बैकग्राउंड से हो नॉन साइंस बैकग्राउंड से हो एंड तुम्हें software engineer बनना है तो तुम बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। Hi guys, I am Nishant Chahar, software engineer at Microsoft. यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं like how you can become a software engineer. Multiple paths है, मल्टीपल चीजें हैं जो तुम यूज कर सकते हो, जो ट्रैक्स यूज कर सकते हो एक software engineer बनने के लिए। सो, कुछ कुछ चीज़ें जैसे अगर अभी तुम टेंथ में हो तो क्या पाथ तुम फॉलो कर सकते हो, अगर अभी तुम ट्वेल्थ में हो तो क्या पाथ फॉलो कर सकते हो, इसके अलावा अगर तुम ग्रेजुएट हो चुके हो तो तुम क्या पाथ फॉलो कर सकते हो। बारी बारी सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। एंड लास्ट में एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो सबको करनी है, चाहे तुम कोई भी पाथ फॉलो करो, वो बताने वाला हूँ। So stay tuned for that and video को Like कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को अब तक नहीं किया है तो। अब अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार अगर अभी तुम स्कूल में हो नाइन टेंथ इलेवेंथ, तो सबसे पहला जो सबसे स्ट्रेट फॉरवर्ड पाथ है एक software engineer बनने का, that is getting into an engineering college with computer science degree, ठीक है। सबसे स्ट्रेट फॉरवर्ड, सबसे सीधा तरीका है। अगर तुमने इलेवन ट्वेल्थ में साइंस ली है एंड तुम आई I T JEE की प्रिपरेशन कर सकते हो, I I T JEE mains advance कोई भी तुम दे सकते हो एंड उसमें अच्छी रैंक ला सकते हो, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड पाथ है। You can get into a good engineering college and वहाँ से you will get on campus off campus placement opportunities and तुम एक software engineer बन सकते हो। कॉलेज के अंदर क्या करना है वो एंड में तुम्हें बताऊंगा कैसे कैसे चीज़ें होती हैं। अब जिनको नहीं पता यार आई I T JEE क्या होता है, I I T JEE mains क्या होता है, एडवांस क्या होता है, यार एक इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम है। इसके थ्रू तुम मल्टीपल इंजीनियरिंग कॉलेजेस में एडमिशन ले रहे होते हो, I I Ts, triple I Ts, N I Ts, N S I T, D T U, ऐसे और बहुत सारे गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेस, तो इन सब में तुम एडमिशन ले सकते हो इनमें अच्छी रैंक लाने के बाद। इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के भी होते हैं जहाँ पे बीटेक कराई जाती है, वहाँ के भी अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं। जैसे बिट्स आर्ट होता है, काफ़ी अच्छा कॉलेज है बिट्स, बहुत ज़्यादा अच्छा कॉलेज है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जिसमें तुम एडमिशन ले सकते हो and this would be the first straight forward path. But इसमें सबसे ज़्यादा मेहनत, मतलब स्कूल टाइम में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, बहुत घिसना पड़ता है to get a good rank in I I T JEE. अगर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, अगले वाले पाथ पे चलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है यार, अगर तुमने बाय चांस इलेवन ट्वेल्थ में सी एस नहीं ली थी, ठीक है, तुम एक आर्ट्स या फिर तुम कॉमर्स बैकग्राउंड से, इवन if तुमने साइंस भी ली थी बट तुम्हारी अच्छी रैंक नहीं आई जेईई में, तुम्हें प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज में नहीं जाना, तुम्हें उतनी फीस नहीं देनी है, सो एक सेकेंड चॉइस होती है, you can get into B C A, ठीक है, बैचलर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, ठीक है, बैचलर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन में तुम जा सकते हो। इसके बाद तुम्हारे पास दो पाथ्स होते हैं, एक होता है डायरेक्टली ऑफ कैंपस कंपनीज में अप्लाई करने का। काफी ज्यादा कंपनीज नहीं कंसिडर करती हैं, मतलब ऐसा नहीं बोल रहा कि कोई कंपनी तुम्हें जॉब नहीं देगी, कहीं पे तुम जा नहीं सकते, बट it is like कि थोड़ी कम कंपनीज लाइक होती हैं जो तुम्हें अलाउ कर रही होती है डायरेक्टली बीसीए के बाद एक जॉब लेने के लिए, ऑफ कैंपस अप्लाई करने के लिए। एंड थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो इसमें दो चॉइसेस हैं, एक तो तुमने अच्छे से अपनी पढ़ाई करी वहाँ पे, जो लास्ट में मैं बताने वाला हूँ कि क्या क्या पढ़ना होता है, कैसे पढ़ना होता है, वो वाला सारा तुमने पार्ट कर लिया, तुमने सारी चीज़ें बना ली, सारे चेक पॉइंट्स टिक कर लिए, उसके बाद तुम ऑफ कैंपस जाके अप्लाई कर सकते हो काफ़ी सारी कंपनीज में। एंड google, Amazon तुम्हारे अलाउ करते हैं बीसीए ग्रेजुएट्स को, बीएससी ग्रेजुएट्स को, तो मस्त, मजे आ गए। अगर ये कर लिया और अच्छे से पढ़ाई कर ली तो सीधा तुम इन वाली अच्छी वाली टॉप कंपनीज में जाके काम कर सकते हो। स्टार्टअप्स बहुत सारे इंडिया में, हंड्रेड प्लस यूनिकॉर्न्स है यार, ठीक है। अब यूनिकॉर्न्स क्या है यार, वन बिलियन डॉलर से ज्यादा जिनकी वैल्यूएशन हो जाती है वो तुम्हारे यूनिकॉर्न्स कहलाते हैं। बहुत सारा पैसा होता है उनके पास एंड वो काफी अच्छे packages वगैरह भी दे रहे होते हैं। सो अगर तुमने बीसीए करी है, ठीक है, तो एक ये बात है। बाई चांस तुमने बीसीए नहीं करी, ठीक है, इसके अलावा तुमने बीएससी वगैरह कोई कर ली एंड उसकी तुम्हारे पास डिग्री है, तो तुम क्या कर सकते हो, जो सेकंड पार्ट है इसका, तुम क्या कर सकते हो, एमसीए के लिए अप्लाई कर सकते हो टॉप एनआईटीज में, ठीक है। एमसीए के लिए निमसेट होता है, निमसेट में तुम अप्लाई कर सकते हो एंड उसके थ्रू तुम टॉप एनआईटीज में जा सकते हो अपनी एमसीए वाली degree masters of computer application complete करने के लिए। And you are then at par with तुम्हारे जो बीटेक ग्रेजुएट्स होते हैं। इसमें दो साल एक, एक साल एक्स्ट्रा लग गया तुम्हारा, BTech is four years degree, यहाँ पे तुम्हें थ्री प्लस टू लग गए तो टोटल फाइव ईयर्स लग गए, बट कोई ऐसी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। You will be studying in the top NITs of the country and यार काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। प्लेसमेंट्स में तुम बैठ रहे होगे बीटेक वालों के साथ एंड काफ़ी अमेजिंग अमेजिंग कंपनीज आती हैं ऑन कैंपस। तो अगर तुमने बीसीए या बीएससी करी है तो तुम ये वाला रूट फॉलो कर सकते हो। अब फाइनली तुम बोलोगे यार भैया तो ठीक है, मोटी मोटी सारी कैटेगरीज हो गई यार, अब ये बताओ कि हमने ना बीएससी करी है ना हमने बीसीए करी है, ठीक है, हम एक नॉन सीएस वाले बैकग्राउंड से हैं, नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, ठीक है, साइंस भी नहीं थी हमारे पास, फिर हमें एक developer बनना है, फिर हमें एक software engineer बनना है, तो क्या करना होगा, तो वो बताते हैं। अब अब जो थर्ड कैटेगरी हमारी आ जाती है यार, वो होते हैं self taught developers. At the end of the day सब सेल्फ टॉट ही होते हैं। कॉलेजेस में तुम जाते हो बट कुछ चीज़ें होती हैं जो तुम्हें खुद से पढ़नी पड़ती हैं। कॉलेजेस तुम्हें पीयर ग्रुप अच्छा प्रोवाइड कर देते हैं, तुम्हें कुछ ऑन कैंपस अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कर देते हैं, but at the end of the day मेहनत तुम्हें ही करनी है। Even if you get into an IIT, अगर तुम वहां जाके मेहनत नहीं करोगे तो प्रॉब्लम होगी, ठीक है। अब सेल्फ टॉट developer बनने के लिए तुम्हें क्या क्या चीज़ें सीखनी पड़ती हैं। अगर तुम इन जनरल प्लेसमेंट्स के लिए ट्राई कर रहे हो तो सबको ये चीज़ करनी ही करनी है। You will have to learn a programming language. सबसे पहली चीज़ एक programming लैंग्वेज तुम्हें सीखनी पड़ेगी। अब अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग लैंग्वेजेस मैं बता देता हूँ कौन सी ज़्यादा प्रेफर करनी चाहिए। अगर तुम कैटेगरी वन या टू में लाई करते हो तो तुम जावा या सी प्लस प्लस से स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि वो तुम्हारे करिकुलम में आने ही वाली होगी, तुम्हें वो at the end of the day पढ़नी ही पड़ेगी, ठीक है। एंड काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है, कॉम्पिटेटिव programming वगैरह करोगे तुम, जब, जब तुम ऑनलाइन टेस्ट वगैरह दोगे तो C plus plus Java would help you a lot, ठीक है, क्योंकि ये वाली चीज़ तुम अपने कोर्स करिकुलम में पढ़ ही रहे होगे एंड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। कोई भी एक लैंग्वेज उठा सकते हो, सी प्लस प्लस या जावा, इसमें कोई नहीं है कि यार सी प्लस प्लस करनी चाहिए या जावा करनी चाहिए, कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। सी प्लस प्लस से स्टार्ट कर सकते हो। अगर तुम्हें पॉइंटर्स वगैरह में एक सब टॉपिक होता है में दिक्कत आ रही हो तो तुम्हें क्या करना है, जावा में शिफ्ट कर देना है, वहाँ पे पॉइंटर्स वगैरह नहीं होते एंड थोड़ा सा ईजी होगा वहाँ पे काम करना। तो I have also started a YouTube channel code in ten, जिसमें हम ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स पे पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो you can subscribe to that. वहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ डी एस एल्गो, जो तुम्हें पढ़नी ही पड़ेगी to get a software engineering job. So जाओ सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। तो अब थर्ड वाली कैटेगरी में आ जाते हैं यार तुम्हें programming का पी भी नहीं आता है, ठीक है, बिल्कुल तुम्हें जीरो आइडिया है, तो क्या करना चाहिए? I would recommend Python से स्टार्ट करो। पाइथन इज सबसे ईजी लैंग्वेज सीखने के लिए, ठीक है, एंड उससे काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं। तुम एक लैंग्वेज से मल्टीपल चीज़ें साथ साथ कर सकते हो, तुम डेवलपमेंट भी कर सकते हो, तुम डेटा साइंस वाले रोल्स के लिए भी जा सकते हो, उसके अलावा तुम डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स भी पढ़ सकते हो। तो अगर तुम्हें बिल्कुल भी नहीं आती प्रोग्राम में, बिल्कुल भी तुमने कभी भी कंप्यूटर भी टच नहीं करा है, पाइथन से स्टार्ट कर सकते हो। इंग्लिश जैसा होता है, जैसे थोड़ा इंग्लिश लिखते हो वैसे तुम पाइथन लिखना सीख जाओगे, काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा। सो, ये फर्स्ट चीज़ हो गई। नेक्स्ट चीज़ जो तुम्हारी होती है यार, you have to learn data structures and algorithms. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सारी big tech companies में, सारे स्टार्टअप्स में, जहाँ पे भी तुम्हें software engineer बनना होगा तुमसे ये वाली चीज़ पूछ रहे होंगे, डी एस एल्गो बोलते हैं। तो इसके लिए 90 डेज DSA road map बनाया हुआ है, यहाँ पे आ रहा होगा, you can follow that. साथ साथ कोड इन टेन को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहाँ पे तुम पढ़ सकते हो। एंड काफ़ी सारे कोर्सेज वगैरह हैं, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें ऑनलाइन फ्री कोर्सेज भी हैं, तुम्हारे पेड कोर्सेज भी होते हैं, कोई भी ले सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। डी एस एल्गो तुम्हें पढ़ लेना है फर्स्ट ऑफ ऑल, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है after learning a language. Third चीज़ जो तुम्हारी आ जाती है यार, अब हम सबसे पहले क्या करते हैं, जाएंगे google पे सर्च करेंगे how to learn data structures and algorithms, या फिर डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स का कोई कोर्स ले लेंगे एंड सोचेंगे यार ये तो 20 घंटे में पढ़ा दे रहा है, तो 40 घंटे में पढ़ा दे रहा है, एंड वो कोर्स बाय कर लेंगे, ठीक है। और फिर शुरू के 1 घंटा देख के, 2 घंटे देख के हम बोलेंगे यार ये तो बहुत अजीब है, ये तो हो ही नहीं रहा है, और छोड़ देंगे। इस चीज़ को बताऊँ क्या कहते हैं, इस चीज़ को ट्यूटोरियल हेल कहते हैं। या तो तुम ट्यूटोरियल्स बस देखते रहोगे, देखते रहोगे, देखते रहोगे, तुमने 20 घंटे पूरे कर दिए और शुरू के तुम्हारा याद ही नहीं है तुमने क्या किया था। इसमें नहीं जाना है, तुम्हें क्या करना है, जैसे जैसे तुम चीज़ें सीखते जाओगे तुम्हें कोड करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर तुमने कोई एक टॉपिक पढ़ा, जैसे वो 90 डेज रोड मैप जब तुम देखोगे तो एक एक जो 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 तुम टॉपिक पढ़ते जाओगे वो तुम्हें साथ साथ कोड करते रहना है। लैंग्वेज तुमने सीख ली, बहुत अच्छी बात है, डेटा स्ट्रक्चर्स करते रहो, साथ साथ उनके क्वेश्चंस करते रहो, साथ साथ सीखते रहो, एंड ऐसे तुम एक काफ़ी अच्छे developer बन जाओगे। तो फोर्थ चीज़ इसी के साथ लिंक्ड है, कोड करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिर्फ ट्यूटोरियल्स देख के नहीं हो पाएगा, you will have to code and उसके बाद तुम एक काफ़ी अच्छे software engineer, software developer बन सकते हो। अब इसके बाद आ जाती है डेवलपमेंट वाली चीज़, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया डी एस एल्गो जो तुम्हारे इंटरव्यूज में पूछा जाएगा, बट इंटरव्यूज में जाने से पहले तुम्हें एक रेज्यूमे बनाना पड़ेगा, ठीक है। रेज्यूमे बनाने के लिए यहाँ वीडियो आ रही होगी, अगर ये थोड़ी पुरानी हो चुकी है, नहीं भी जल्दी से बना देंगे। सब्सक्राइब कर लेना चैनल को अपडेट्स वगैरह के लिए। तो रेज्यूमे बनाने के लिए you will need projects. Projects क्या होते हैं यार, तुम्हें कोई एक प्रॉब्लम दिखी सिस्टम में, तुमने उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ट्राई किया एंड एक सॉल्यूशन बना दिया, कुछ भी छोटा सा, ठीक है, तो वो तुम्हारे प्रोजेक्ट्स हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है हमेशा तुम प्रोजेक्ट्स किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कर रहे हो। कुछ लोग क्लोन्स बनाते हैं, Amazon का क्लोन बना दिया, यूट्यूब का क्लोन बना दिया, Instagram का क्लोन बना दिया। ये इसमें मल्टीपल कैटेगरीज होती हैं। एक तुम्हारा वेब developer होता है, एक तुम्हारा एंड्रॉइड developer होता है, एक तुम्हारा आईओएस developer होता है, एक तुम्हारा क्रॉस क्रॉस प्लेटफॉर्म developer होता है। इन सब के भी हमने रोड मैप्स बना रखे हैं, मैंने रोड मैप्स बना रखे हैं, सारे आ रहे होंगे, सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक्ड भी होंगे, ठीक है, तो तुम जाके वो चेकआउट कर सकते हो। ब्लॉकचेन developer भी होते हैं, तो अलग अलग तरीके के डेवलपर्स होते हैं। कोई भी उठाओ एक चीज़, उसको सीखो मस्त, रोड मैप तुम्हें दे रखा है, वो सीख लोगे, प्रोजेक्ट्स बना लोगे, रेज्यूमे तुम्हारा बन जाएगा, एंड उसके बाद क्या करना है, अप्लाई करना है और बल्ले बल्ले, ठीक है। हमने सारी चीज़ें सीख ली हैं कि कैसे तुम एक software engineer बन सकते हो। ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है। ये ऐसा नहीं है कि ये कर ली तो पता नहीं तुम क्या ही उखाड़ लोगे। This, these are the basic things which you will have to do at any cost. ये सब करने के बाद ही तुम एक लाइक जो होता है ना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हिट कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें तुम्हें करनी पड़ेंगी। फिर भाई जो तुम वो देखते हो 50 लाख का पैकेज, 60 लाख का पैकेज, 70 लाख का पैकेज, 1 करोड़ का पैकेज, वो सब तुम लेने के लिए एलिजिबल हो। बाकी तुमने कितने अच्छे से चीज़ें करी है, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज़ कितनी अच्छी हैं, अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम दे रहा है इंटरव्यू में तुम उसको कितने अच्छे से ब्रेक डाउन कर रहे हो, सॉल्व कर रहे हो, उस पर डिपेंड करता है कि तुम कौन सी कंपनी में कौन से पैकेज पे जा रहे होगे। एंड ऐसा नहीं है कि if you start at 2.5, 3.5, 4.5 तुम वो 1 करोड़ तक कभी नहीं जा सकते। चैनल पे बहुत सारी ऐसी मोटिवेशनल वीडियोस हैं, मोटिवेशनल जर्नीज हैं, स्टोरीज हैं जो तुम जाके चेकआउट कर सकते हो and you will get to know कि हाँ everything is possible, just you have to believe in yourself and मेहनत करते रहो। सो आई होप तुम्हें ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। हमने सारी चीज़ें गो थ्रू कर ली हैं, ठीक है। तुम अब अगर कौन से कौन से लेवल पे हो, तुम क्या क्या चीज़ें कर सकते हो and at the end of the day तुम्हें programming कैसे सीखनी है, क्या रोड मैप होता है, क्या क्या चीज़ें तुम्हें करनी होती हैं, सब कुछ हमने बता दिया है। तो thank you so much for watching this video. I hope तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए।